सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। श्री माता दुर्गा चंडी पाठ करने का क्या फल होता है? पाठ करते समय शरीर, वस्त्र और शुद्ध आसन, आसन ऊन का हो तो अति श्रेष्ठ होता है। इसके साथ ही हृदय भी शुद्ध और श्रद्धा से भरपूर होना चाहिए। मन में किसी के प्रति बुरी भावना ना हो, दूसरों की निंदा, झूठ, कड़वी बातें ना बोलें, खान पान में नियम रखें, शुद्धता रखें, सात्विकता का ध्यान रखें। बासी, भारी, झूठा और दूसरे के घर का भोजन नवरात्र में नहीं करना चाहिए। नवरात्र के दिन नौ दिन में ब्रह्मचर्य का पारण परायण करना चाहिए। नास्तिकों, दुष्टों, गो ब्राह्मणों से द्वेष करने वालों का संग नहीं करना चाहिए। दिन में सोना और चारपाई पे सोना वर्जित है। काम, क्रोध, लोभ, मोह से भी बचने की कोशिश करते रहें। जगदम्बा भगवती चंडी की मूर्ति, चित्र या पुस्तक का विधि बुधन विधि पूर्वक पूजन करें और उन्हें कुछ ऊंचे पूजा के स्थान पर स्थापित करें। किसी कामना की पूर्ति के लिए पाठ करना हो तो बताई गई विधि का पालन करना चाहिए। निष्काम पाठ के लिए विधि विधान की उतनी आवश्यकता नहीं होती। मोटे रूप में इस बात का ध्यान रखें कि कुछ भी ना करने से कुछ ना कुछ करना हमेशा अच्छा होता है। इससे माता रानी की कृपा हम पे बनी रहती है और माता रानी हमसे प्रसन्न होती हैं। इसलिए नियमित रूप से माता रानी के दर्शन करें, माता रानी के मंदिर में जाएं और माता रानी की जोत के दर्शन करें, माता रानी से अपना आशीर्वाद प्राप्त करें। जय माता दी। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।